अभी हम मौजूद हैं वेस्ट बंगाल के UttarDinajpur के दालखोला में, जहां पे 27 फेब को म्यूनसिपैलिटी का इलेक्शन होने के लिए जा रहा है। जो TMC के कैंडिडेट हैं Ward No. 5 से, उनका नाम Rakshit Saha है। तो चलिए हम उनसे कुछ खास बातचीत करते हैं। तो इस बार आपका पहला चुनाव या फिर इससे पहले आप पॉलिटिक्स में इन्वॉल्व थे, कोई आपके पिताजी या फिर कोई?
नहीं, हम लोग तो मतलब मेरा इसके पहले मेरा पापा, मेरा बाबूजी के टाइम से ही हम लोग पॉलिटिक्स में इन्वॉल्व हैं। मेरे बा-, पापा जो बाबूजी जो है वो Dalkhola Municipality के वाइस चेयरमैन रह चुके हैं और 3 टर्म दालखोला पंचायत का प्रधान भी थे। और मेरा चाचा काउंसिलर, बोर्ड ऑफ एडमिनिस्ट्रेटर का मेंबर, मेरा घर से मेरी चाची वो भी काउंसिलर रह चुकी है। तो ओवरऑल हम लोग जो है पॉलिटिकल फैमिली से बिलोंग करते हैं। पार्टी हमको उपयुक्त समझा और ये टिकट हमको हमारे, ये हमारा पारिवारिक सीट है, इस सीट से हमको टिकट दिया।
जी।
पार्टी को बहुत बहुत इसके लिए धन्यवाद जो हमको इस उपयोग समझा और हम पार्टी के लिए काम कर सके, हमें पार्टी कैंडिडेट बनाया है तो उसके लिए हम पार्टी का जो सोच है उसमें हम कर्मठ बन के ही उतरेंगे।
तो आपको अभी आपका माहौल क्या लग रहा है सर, चुनाव माहौल?
माहौल बहुत अच्छा है, कोई टेंशन का बात है नहीं। पब्लिक सिर्फ वोट का इंतज़ार कर रहा है, वोट का दिन जो 27 तारीख आए और पब्लिक वोट गिराए, ठीक है, उसी दिन का सिर्फ इंतज़ार है। और विरोधी का कोई विशेष कोई भूमिका नहीं है दालखोला में, ठीक है। और हमारा 16 ही वार्ड में कैंडिडेट जो भी खड़े हुए हैं वो बहुत ही बहुत ज़्यादा वोट से जीतेंगे।
पब्लिक की तरफ से ये चीज़ आ रहा है कि इस बार के चुनाव में, अ, जिस तरह से बाईपास का मुद्दा हो गया, हालांकि वो इसके अंदर नहीं आता है, सेंट्रल के अंदर आता है, और दूसरा है कि हॉस्पिटल का, ये दो बड़ा मुद्दा बन सकता है। तो आप इसको किस नज़रिए से देखते हैं?
देखिए, हॉस्पिटल का जो मुद्दा है वो हम आपको बता ही दिए कि दीदी, अ, जो 7 तारीख का जो प्रशासनिक बैठक था, जिसमें हमारे प्रिय नेता, हमारे एमएलए साहब, जिसको डेवलपमेंट के रूप से ही आदमी पहचानता है, वो दीदी के पास में प्रस्ताव रखे थे और दीदी साथ ही साथ उसको एक्सेप्ट करके उसको अपग्रेडेशन के लिए ऑर्डर भी कर दिए। तृणमूल में क्या है कि कोई काम, काम जो है फाइल में नहीं अटकता है, वो साथ ही साथ जो है उसका एक्शन होता है और वो काम होके ही रहता है। और बाईपास का जो मुद्दा है हमारे राज्य सरकार की ओर से और हमारे दालखोला वासी और हमारे एमएलए साहब की ओर से जितना भी उनको हम लोग का जो, अ, समर्थन चाहिए था और म-, कोई असुविधा था तो हमारे सारा प्रॉब्लम जो है हम लोग सॉल्व, सॉल्व करके दे दिए हैं। अब सेंट्रल गवर्नमेंट का कुछ गाफिलती है उसमें, जिसके लिए हमारा दालखोला वासी अभी भी असुविधा में जो है प्रॉब्लम जो है सह रहा है, लेकिन ये ज़्यादा दिन जो है हम लोग रहने नहीं देंगे। हमारे नेता गौतम पाल और हमारे नेत्री दीदी हमारे साथ है। हम बाईपास का भी मुद्दा बहुत ही जल्दी सॉल्व करके और बाईपास जो है हमारे जिलावासी और पूरा बंगाल वासी को हम लोग जो है बहुत जल्दी जो है ये हम लोग गिफ्ट करेंगे और इसको शुरू कर देंगे।
चलिए नेक्स्ट सवाल सर, जिस तरह से आप वार्ड पाँच से उठ रहे हैं तो अब तक आपको लग रहा है कि कोई चीज़ वहाँ पे कमी है, अब तक हो जाना चाहिए था?
देखिए, हमारा पाँच नंबर वार्ड में हम लोग तो जब से म्यूनिसिपैलिटी डिक्लेयर हुआ 2003 से हम ही लोग जीतते आ रहे हैं और वहाँ का पब्लिक हमारा एक परिवार के तरह है। हम लोग सिर्फ नॉमिनेशन करते हैं, हम लोग इलेक्शन नहीं करते हैं। वो हमारा परिवार परिवार है, परिवार के तरह हम लोग देखते हैं और हम लोग को वो लोग जान जी से, मन से, तन से, धन से हर समय हम लोग को आशीर्वाद किया है और आने वाला समय में भी वो आशीर्वाद करेंगे। डेवलपमेंट में सारा काम तो मोटा मोटी हो ही चुका है। कुछ सबसे बड़ा प्रॉब्लम एक है कि हम लोग का आउटलेट का व्यवस्था नहीं है। जैसे बरसात हो जाए तो पानी जो जम जाता है ना, उसका आउटलेट का व्यवस्था ना, नाला है लेकिन आउटलेट जो पानी जाएगा किधर, तो ये सबसे बड़ा एक मुद्दा है।
नाला का है
इसी को हम लोग आने वाला समय में जो इसको हाँ जोर डालेंगे और इसको जो है इसको सॉल्व करने का हम लोग व्यवस्था करेंगे।
जोर डालेंगे इस पर।
और भी जो भी डेवलपमेंट का काम होगा हम लोग जो है मतलब पीछे नहीं हटेंगे, आगे बढ़ के ही करेंगे, कोई भी काम हो।
तो जाते जाते आपसे लास्ट सवाल सर, जिस तरह से आपने कहा कि इसको हम करने का कोशिश करेंगे, जो नाले का जो पानी है उसका आउटलेट वाला काम करेंगे, तो आप जीतने के बाद इनके अलावा और कौन सा काम सबसे पहला करना चाहेंगे?
देखिए, हमारा वार्ड में जो भी काम होगा, चाहे वो छोटा काम हो वो बड़ा काम हो, मान लीजिए वो हमारा घर का काम है, हम अप और कौन नहीं चाहेगा कि अपना घर को हम अच्छा से रखें। तो काम बोल के कुछ नहीं है, सारा ही काम मेरा अपना ही है, ठीक है। कोई भी काम आए, ठीक है, उसको लगन से, जतन से और मेहनत से और कर्मठ होके ही काम को पूरा करेंगे, चाहे जैसा भी काम आए।
तो चलिए सर, जाते जाते हमारे चैनल के थ्रू आप अपने दालकोला के जनता को और अपने वार्ड नंबर पाँच की जनता को कुछ कहना चाहेंगे?
हम हमारे नेत्री ममता बनर्जी के तरफ से और हमारे नेता गौतम पाल के तरफ से सकल दालकोला वासी को हम एक ही वार्ता देना चाहते हैं। दालकोला शहर तृणमूल कांग्रेस, दालकोला शहर युवा तृणमूल कांग्रेस की तरफ से भी हम एक वार्ता देना चाहते हैं कि आप 27 तारीख को दिल खोल के, मन खोल के हमारे 16 वार्ड में जो भी टीएमसी के हमारे तृणमूल कांग्रेस के ममता बनर्जी का मनोनीत कैंडिडेट है, उसको ज़्यादा से ज़्यादा वोट देकर जिताइए और दालकोला जो डेवलपमेंट के गति में जो आगे बढ़ा है वो और गति से आगे बढ़े, आप लोग आशीर्वाद कीजिए और ये होके रहेगा।